नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Digital Tyari में। मैं सौरभ भारती आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, भारत भूगोल की हम बात कर रहे थे, काफ़ी कुछ चीज़ों की हम चर्चा कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे भारत की जैव विविधता, राष्ट्रीय पार्क और अभ्यारण्य की। बहुत ही अच्छा टॉपिक है, इसमें से कई बार बहुत अच्छे सवाल आते हैं, तो इस पर थोड़ा ध्यान दीजिए। आप क्या क्या पढ़ना है आपको इसमें, थोड़ा मैं आपको आइडिया देता हूँ। देखिए, सबसे पहले जो ये शब्द लिखा हुआ है जैव विविधता, आप इसी के ऊपर ध्यान दीजिए। जैव विविधता क्या होती है? जैव विविधता या फिर आपने कई जगहों पर इसे biodiversity के नाम से पढ़ा होगा, ठीक है। देखिए, जैव विविधता क्या है? किसी भी स्थान पर फ्लोरा यानी कि पादप, पेड़ पौधे, और फौना यानी कि जीव जंतु, किसी भी स्थान पर पाई जाने वाली फ्लोरा और फौना, पादप और जंतुओं की जो विभिन्न प्रजातियां हैं वो उस स्थान की जैव विविधता कहलाई जाती है। मतलब किसी स्थान पर जितने ज्यादा पेड़ पौधे और जीव जंतु आपको मिलेंगे, उनकी संख्या जितनी ज्यादा होगी वो उस स्थान की उतनी अधिक जैव विविधता कहलाएगी। देखिए, जैव विविधता हमारे लिए क्यों आवश्यक है? देखिए, हम एक पारिस्थितिकी तंत्र में रहते हैं, इकोलॉजिकल सिस्टम में रहते हैं, मतलब हम भी इस इकोलॉजिकल सिस्टम का एक हिस्सा है। हम इस इकोलॉजी पर उतना ही प्रभाव डालते हैं जितना इकोलॉजी के बाकी जो मेंबर्स हैं वो हमारे ऊपर डालते हैं। जैसे कि आपने फूड चेन के बारे में पढ़ा होगा, खाद्य श्रृंखला। खाद्य श्रृंखला में आप देखिए, उत्पादक, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, अपमार्जक, सभी एक दूसरे के ऊपर निर्भर है। बात समझ रहे हैं? अगर इनमें से किसी की भी संख्या घट बढ़ जाती है तो इसका असर इस पूरी फूड चेन पर पड़ता है। अब बात करें हम मनुष्यों की। देखिए, मनुष्य ने अपने आप स्वार्थ के लिए कह लीजिए, जरूरत के लिए कह लीजिए, उन्होंने लगातार पारिस्थितिकी तंत्र का बहुत नुकसान किया है। वनों की कटाई हमने की है, जंतुओं के शिकार हमने किए हैं, तो ऐसी स्थिति में पारिस्थितिकी का संतुलन बहुत ही बिगड़ा है। बट बीते कुछ वर्षों के अंदर अब इस जैव विविधता या पारिस्थितिकी तंत्र को ठीक करने के लिए वैश्विक स्तर पर मुहिम चलाई जा रही है। वैश्विक स्तर पर इस तरह के अभियान चलाए जा रहे हैं ताकि ये विलुप्त हो रही जंतुओं की प्रजातियों को बचाया जा सके, कटते हुए जंगलों को बचाया जा सके। इसीलिए जैव विविधता का कंसेप्ट रखा गया है ताकि विश्व के देशों में जागरूकता फैलाई जा सके। देखिए, जैव विविधता को मापने का तरीका, जैव विविधता किसी स्थान के कैसे मापते हैं, कितने प्रकार की जैव विविधता होती है, तो देखो, जैव विविधता को मापने के तीन तरीके हैं, अल्फा, बीटा और गामा। अल्फा, बीटा और गामा। क्या मतलब है देखिए इसका। देखिए, किसी स्थान के ऊपर अगर कोई ऐसी प्रजाति मिल रही है जो वहां की स्थानीय विशेषताओं के आधार पर पाई जाती हो, स्थानीय विशेषताएं यानी कि जैसे मरुस्थल में पाया जाने वाला ऊंट। अब मरुस्थल में पाया जाने वाला ऊंट जो है वो मरुस्थल के अकॉर्डिंग ढल गया है, बात समझ रहे हैं, क्योंकि गर्मी ज़्यादा पड़ती है इस वजह से वो अपने आप को उस तरह से, अपने शरीर को उसने तैयार कर लिया, वो इवॉल्व हो गया है कि मरुस्थल के हार्श एनवायरनमेंट के अंदर भी वो रह सकता है। इसका मतलब ये हुआ, जहां जहां पर भी मरुस्थल होंगे वहां वहां पर आपको ऊंट मिलने की संभावना है और ऊंट मिलते भी हैं, बात समझ रहे हैं। तो ऐसी विविधता स्थानीय स्तर की जैव विविधता कहलाती है। ये क्या कहलाती है? स्थानीय स्तर की जैव विविधता, या आप इसको क्या कहेंगे? अल्फा जैव विविधता। बीटा जैव विविधता का मतलब है कोई ऐसा पशु, पेड़ पौधा जो आपको किसी राष्ट्र के अंदर पूरे सीमा के अंदर मिलता हो, पूरे राष्ट्र की उससे पहचान हो। जैसे भारत में पाए जाने वाला बाघ, तो आप देखिए वर्तमान में तो कई सारे स्टेट के अंदर बाघ नहीं है, परंतु एक टाइम था जब भारत के अंदर कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी, यानी उत्तर से लेकर दक्षिण तक और पश्चिम से लेकर पूर्व तक आपको बाघ फ्रीक्वेंटली पाए जाते थे। तो ऐसी जैव विविधता जो एक बड़े स्तर पर किसी देश में पाई जाती है उसे कहा जाता है बीटा जैव विविधता या राष्ट्रीय स्तर की जैव विविधता। फिर देखिए ऐसा कोई जीव जंतु या पादप जो आपको किसी एक विशेष स्थान पर ही मिलता हो, उसके अलावा उसके मिलने की कहीं पर भी संभावना नहीं है या वो मिलता ही नहीं है, तो ऐसी जैव विविधता कौन सी कहलाती है? गामा जैव विविधता कहलाती है। जैसे कि मैं आपको बताऊं कि भारत के अंदर काजीरंगा के अंदर एक सींग वाला गैंडा मिलता है, असम में काजीरंगा नेशनल पार्क है, वो एक सींग वाला गैंडा मिलता है, ऐसा विश्व में और कहीं नहीं मिलता। थाईलैंड के अंदर सफेद हाथी पाए जाते हैं, ऐसे और विश्व में कहीं नहीं पाए जाते हैं। बात समझ रहे? ऐसी जैव विविधता या ऐसा कोई जीव जंतु या पशु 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 जो एक स्थान के अलावा और कहीं नहीं मिलता है, तो ये कैसी हो जाएगी? गामा स्तर की जैव विविधता हो जाएगी। बात समझ रहे? तो कई बार ये पूछ लेते हैं अल्फा बीटा गामा जैव विविधता के अंदर क्या है। अल्फा का मतलब है स्थानीय स्तर की जैव विविधता, बीटा का मतलब है राष्ट्रीय स्तर की जैव विविधता और गामा का मतलब क्या है? वैश्विक स्तर की जैव विविधता। अब देखिए जैव विविधता अगर आप पढ़ोगे तो इसमें एक शब्द आएगा जैव विविधता के हॉट स्पॉट। क्या शब्द आएगा? हॉट स्पॉट। ठीक है, हिंदी में इसको बोलते हैं तप्त स्थल। हॉट स्पॉट का मतलब क्या है? देखिए ऐसे स्थान जहां पर जैव विविधता प्रचुर मात्रा में पाई जाती है, जो जैव विविधता के लिए जाने जाते हैं, जहां पर भारी मात्रा में पेड़ पौधे और जीव जंतुओं की संख्या भी है और विभिन्न विभिन्न प्रजातियां हैं, तो ऐसी जगहों को क्या बोला जाता है? हॉट स्पॉट बोला जाता है, जैव विविधता के हॉट स्पॉट बोला जाता है। वापस बोल देता हूं, ऐसे स्थान जहां पर जैव विविधता प्रचुर मात्रा में पाई जाती है वो जैव विविधता के क्या कहलाते हैं? हॉट स्पॉट कहलाते हैं। ठीक है, जैसे अगर अपन बात करें विश्व में, तो विश्व में वर्तमान में टोटल कितने? छत्तीस हॉट स्पॉट है। भारत के अंदर चार हॉट स्पॉट है, ध्यान रखिएगा। भारत के अंदर कितने हॉट स्पॉट है? चार। कभी पूछ ले आपसे। देखिए पहला तो हमारे पास है पश्चिमी घाट, दूसरा है हमारे पास पूर्वी हिमालय। ठीक है, देखिए ये दो तो हैं जो पूरी तरह से भारत में स्थित है, दो हॉटस्पॉट है, पश्चिमी घाट और पूर्वी हिमालय, ये पूर्ण रूप से भारत में स्थित है। जबकि जो तीसरा और चौथा हॉटस्पॉट है वो हमारे यहाँ पर भी है और हमारे आगे जो देश पड़ते हैं उनमें भी है। जैसे एक तो है हिमालय क्षेत्र, यानी कि हिमालय पर्वतमाला जो पूरी पड़ती है वो नेपाल में भी है, भूटान में भी है, भारत में भी है, चीन में भी उसका पार्ट पड़ता है। और चौथा जो है वो है सुंडालैंड। तो देखो ये सुंडालैंड जो है ना, ये मलेशिया, इंडोनेशिया, हमारा म्यांमार, थाईलैंड, हमारे अंडमान निकोबार द्वीप समूह, भारत का ये उत्तर पूर्वी भाग, ये सब किस में आता है? सुंडालैंड। तो भारत में टोटल हॉटस्पॉट कितने हो गए? चार। उसमें से दो अपने यहाँ पे पूर्णतः और दो का अपना भाग है, ठीक है। फिर देखिए एक और चीज अपन करें, जैव विविधता का संरक्षण। जैव विविधता का संरक्षण, देखिए जैव विविधता का जो संरक्षण है, मतलब इसको बचाने के लिए क्या-क्या प्रयास किस तरह से हम कर सकते हैं। तो जैव विविधता का संरक्षण दो प्रकार से हो सकता है, या तो हो सकता है ये अंतःस्थान संरक्षण, या हो सकता है ये बहिर्स्थान संरक्षण। को बोलते हैं इन सीटू, बहिर्स्थान को बोलते हैं एक्स सीटू। बात समझ रहे हैं? बहुत आसान है, सिंपल बात है। देखिए अगर आपका जो भी पादप या जंतु है वो प्राकृतिक रूप से जहां पर प्राप्त होता है, उसका जो प्राकृतिक आवास है, अगर आपने उसके संरक्षण की सुविधा वहीं पे कर दी, अगर आपने उसके संरक्षण की सुविधा वहीं पर कर दी प्राकृतिक आवास पर ही, तो ऐसी संरक्षण की विधियां क्या कहलाएंगी? जैव विविधता का अंतःस्थान संरक्षण। जैसे आपने कोई राष्ट्रीय पार्क बना दिया, आपने कोई अभ्यारण्य बना दिया, आपने कोई जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र बना दिया, ये सभी क्या हैं? ये सभी जैव विविधता के अंतःस्थान संरक्षण की विधियां हैं। जैसे भाई आपको कोई राष्ट्रीय पार्क बनाना है, नेशनल पार्क बनाना है सरकार को, तो ऐसा नहीं होता है कि सरकार ने अब नेशनल पार्क के लिए जमीन देख ली है, अब बस यहाँ पे नेशनल पार्क बनाने का काम शुरू हो गया है, ठीक है, अब इतने सालों बाद ये कंप्लीट होगा, ऐसा कभी नहीं होता है। अगर आपको किसी स्थान को जैव विविधता के नेशनल पार्क के रूप में दर्जा देना है तो प्राकृतिक रूप से जहां पर वो जीव जंतु या पेड़ पौधे पाए जाते हैं वहां पर ही आप ये राष्ट्रीय पार्क, अभ्यारण्य या जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र बना सकते हैं। बात समझ रहे हैं? जनरली क्या होता है, एक बड़े क्षेत्र को, एक बड़े क्षेत्र को प्रोटेक्ट करने के लिए राष्ट्रीय पार्कों की स्थापना की जाती है। राष्ट्रीय पार्क जो है वो केंद्र सरकार की सहमति से बनते हैं। अभ्यारण्य जो है किसी विशेष जीव जंतु या पादप को संरक्षित करने के लिए बनाया जाता है अभ्यारण्य। जैसे बाघ संरक्षण के लिए बनाया जाएगा, मोर संरक्षण के लिए, चीता संरक्षण के लिए, गोडावण संरक्षण के लिए, हाथियों के संरक्षण के लिए, स्पेसिफिक किसी को टारगेट करके आपने उसका निर्माण किया है तो अभ्यारण्य। और अभ्यारण्यों का निर्माण जो किया जाता है वो राज्य सरकारों की मंजूरी से किया जाता है।
जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र क्या है? किसी स्थान पर अगर कोई इस प्रकार का जीव जंतु या प्रजाति प्राकृतिक रूप से निवास करता है तो उस क्षेत्र को आरक्ष संरक्षित कर दिया जाता है, प्रोटेक्टेड कर दिया जाता है। बात समझ रहे हैं? उसमें कई तरह की जो है प्रतिबंध भी लगाए जाते हैं, जैसे मानवीय गतिविधियां प्रतिबंधित रहती है वगैरह वगैरह, काफी सारी चीजें होती। तो देखिए अंतःस्थान संरक्षण के अंदर क्या है, राष्ट्रीय पार्क, अभ्यारण्य, जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र, यानी कि जहां पर आपको जैव विविधता प्राकृतिक रूप से मिल रही है, उनका जो प्राकृतिक आवास है वहीं पे उनका संरक्षण कर दीजिए। बहिर्स्थान संरक्षण में क्या होता है, इनके प्राकृतिक आवास से हटाकर किसी कृत्रिम आवास पर, यानी किसी और दूसरी जगह पर ले जाकर अगर इनका संरक्षण किया जाए तो इसे क्या कहा जाता है, बहिर्स्थान संरक्षण। जैसे आपने किसी जंतुआलय की स्थापना कर दी, जंतुआलय समझते हैं ना, जू, आपने कोई बीज बैंक बना दिया, बात समझ रहे हैं, आपने कोई जीन बैंक बना दिया, जीन, जीन समझते हैं ना, जीन बैंक बना दिया, आपने कोई वनस्पति उद्यान बना दिया, बॉटनिकल गार्डन बना दिया, कोई वनस्पति उद्यान बना दिया, तो ये सब किसके अंदर आएंगे, बहिर्स्थान संरक्षण यानी एक्स सीटू में, क्योंकि आपने क्या अलग से एक स्थान को चुना, वहां पर वो सारी सुविधाएं विकसित करी जो किसी भी पादप या जीव जंतु के लिए आवश्यक है, और फिर आप उसको वहां पर लेके गए। बात समझ रहे? तो ऐसा जैव विविधता का संरक्षण क्या होगा, बहिर्स्थान संरक्षण कहलाएगा। ठीक है, तो अब बात करते हैं अपन कि क्या अंतरराष्ट्रीय स्तर के ऊपर जैव विविधता संरक्षण के लिए कुछ प्रयास हुए हैं? हाँ बिल्कुल हुए हैं। देखिए अंतरराष्ट्रीय स्तर पर जैव विविधता के संरक्षण के प्रयास के लिए काम करने वाली सबसे बड़ी जो संस्था है वो है आईयूसीएन। आईयूसीएन क्या है? International Union for Conservation of Nature and Natural Resources. बात समझ रहे? देखिए इसकी जो स्थापना हुई वो हुई 1948 में। इसका जो मुख्यालय है वो है ग्लैंड, स्विट्जरलैंड। ठीक है, वर्तमान में आप समझ लीजिए कि जैव विविधता के लिए, जैव विविधता संरक्षण के लिए कार्य करने वाली यह सबसे बड़ी संस्था कौन सी है? सबसे बड़ी संस्था है। ठीक है, फिर देखिए एक चीज इसमें याद रखेंगे, एक संस्था और है W W F. W W F क्या है? World Wildlife Fund. World Wildlife Fund, इसका भी जो मुख्यालय है ना वो क्या है? वो ग्लैंड, स्विट्जरलैंड में। बात समझ रहे? इसका मुख्यालय भी कहाँ है? ग्लैंड स्विट्जरलैंड में। और ये क्या करता है? ये आईयूसीएन के लिए फंड जुटाने का काम करता है। ये क्या करता है? आईयूसीएन को जो पैसा चाहिए उसको जुटाने का काम कौन करता है? डब्ल्यूडब्ल्यूएफ करता है। देश, विभिन्न देशों के अंदर सेमिनार का आयोजन कराता है, प्रदर्शनियों का आयोजन कराता है, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से मदद लेता है और सब किसको देता है? आईयूसीएन को। देखिए आईयूसीएन द्वारा आज तक जैव विविधता के लिए किया गया जो सबसे बड़ा काम है वो है रेड डाटा बुक। क्या? रेड डाटा बुक। ठीक है, कभी आपसे पूछ ले कि ये रेड डाटा बुक किसने जारी करी है, तो ये रेड डाटा बुक किसने जारी करी है? आईयूसीएन ने जारी करी है। आईयूसीएन ने क्या किया है, विश्व के जो भी पेड़ पौधे जीव जंतु जो है उनको पांच कैटेगरी में रखा है इस रेड डेटा बुक के अंतर्गत। ये कौन कौन सी पांच कैटेगरी देखो, विलुप्त, संकटापन्न, दुर्लभ, समेध्य और जानकारी प्राप्त। क्या कैटेगरी देखो आप, विलुप्त मतलब एक्सटिंक्ट, ऐसी जीव जंतु पेड़ पौधों की प्रजातियां जो पहले कभी पृथ्वी पर थीं पर आज वो बिल्कुल भी एग्जिस्ट नहीं करती हैं, आज उनका कोई अस्तित्व नहीं है, जैसे डायनासोर। ठीक है, और भी ऐसी कई सारी पेड़ पौधों की जंतुओं की प्रजातियां हैं जो पहले कभी यहाँ पे हमारे यहाँ पे पृथ्वी पर मिलती थी। कईयों का तो अति शिकार, बहुत ज़्यादा शिकार के कारण, जैसे हाल ही में अभी अफ्रीका के अंदर एक सफ़ेद गेंडा जो विश्व का आखिरी सफ़ेद गेंडा था उसकी मौत हो गई। तो अब सफ़ेद गेंडा अब हमारे यहाँ पर नहीं पाया जाता। शिकार बहुत किया गया उसके उसके सींग के लिए, नाखून के लिए, और उनकी संख्या हमने कम कर दी और एक आखिरी बचा था और वो भी खत्म हो गया। तो ये है एक्सटिंक्ट, ऐसी जीव जंतु पेड़ पौधे जो पहले कभी एग्जिस्ट करते थे परंतु अब एग्जिस्ट नहीं करते हैं, उनको किस कैटेगरी में डालते हैं? एक्सटिंक्ट या विलुप्त। संकटापन्न है एंडेंजर्ड। एंडेंजर्ड का मतलब क्या है? ऐसी प्रजातियां जो लगातार होने वाले शिकार या जलवायु परिवर्तन के कारण उनकी संख्या में भारी कमी आ रही है, बात समझ रहे? अब वो कुछ ही संख्या में बचे हैं, बहुत ही वो कम नंबर्स में बचे हैं, तो ऐसी जन ऐसी जातियों को बचाना जरूरी है। तो उन्हें किस में डालते हैं? संकटापन्न या एंडेंजर्ड कैटेगरी में डालते हैं। दुर्लभ है रेयर।
ऐसी जीव जंतुओं की प्रजातियां जो बहुत ही कम स्थानों पर पाई जाती हैं, बात समझ रहे हैं, जो बहुत ही दुर्लभ है, ठीक है, वो विश्व के कुछ बहुत ही चुनिंदा स्थानों पर मिलती है, ठीक है। उनकी संख्या के बारे में भी ज़्यादा जानकारी हमें नहीं है क्योंकि वो बहुत ही रेयर दिख, दिखने में ही बहुत रेयर होती है। तो ऐसों को अपन किस में डालते हैं? दुर्लभ में डालते हैं। समेध्य का मतलब है वनरेबल। क्या? वनरेबल। वनरेबल का मतलब है ऐसी जीव जंतुओं की प्रजातियां जो है तो काफी संख्या में, परंतु उनका लगातार शिकार हो रहा है, और अगर शिकार को रोका नहीं गया तो हो सकता है आने वाले समय में ये एंडेंजर्ड हो जाए और हो सकता है कि उसके बाद ये विलुप्ति हो जाए। जैसे आप देखेंगे बाघ, बाघ जो है वर्तमान में पहले एक वनरेबल था, अभी एक संकटापन्न प्रजाति के रूप में है, बात समझ रहे। हाथी, हाथी अभी वनरेबल है, ये ब्लैक बक, कृष्ण मृग जो आपने सुने होंगे, वनरेबल है, है ना। तो इनको बचाना बहुत जरूरी है, इनके शिकार पे प्रतिबंध लगाना बहुत जरूरी है, नहीं तो बहुत जल्दी ये भी संकटापन्न हो जाएंगे। और जानकारी प्राप्त नहीं यानी कि नॉट नोन, कुछ ऐसी प्रजातियां वगैरह जिनके बारे में कोई जानकारी नहीं है, किस कितनी संख्या में है, कहाँ कहाँ पर पाई जाती है, तो उनको अपन किस में डाल देते हैं? नॉट नोन में डाल देते हैं। तो आईयूसीएन की ये रेड डाटा बुक जो है ये विश्व के अंदर जो जैव विविधता का अभी स्तर है उसको मापने के लिए, उसका पता करने के लिए, किसी जीव जंतु की क्या स्थिति है वर्तमान में, उसके लिए बहुत ही एक अच्छा साधन है। तो कई बार ये पूछते हैं रेड डाटा बुक में क्या है या रेड डाटा बुक किसने जारी करी है, तो रेड डाटा बुक आईयूसीएन ने जारी करी है। और रेड डाटा बुक के अंदर ये पांच श्रेणियों के अंदर ये जितनी भी अपनी जीव जंतुओं की प्रजातियां वगैरह हैं इनको रखा गया है, ठीक है। इसके अलावा देखो एक चीज और कर लेते हैं अपन, रामसर समझौता 1971। क्या? रामसर समझौता 1971। देखो रामसर जो है ये ईरान का एक शहर है। रामसर शहर कहाँ है? ईरान में। तो 1971 में विश्व के काफी देश इकट्ठे हुए और उन्होंने आपस में बैठकर एक समझौता किया कि विश्व में जितनी भी आर्द्र, नम तथा दलदली भूमियां हैं उनका समय संरक्षण करना होगा। देखिए क्या है, कई बार आपने देखा होगा जो झील है, तालाब है, नदियां हैं, इनके जो किनारे होते हैं, कई बार यहाँ पे आपने कई सारे पक्षी देखे होंगे, है ना, समुद्री पक्षी होते हैं या जलीय जीव जो होते हैं, जलचर जिन्हें आप कहते हैं, वो यहाँ पर क्या करते हैं, ये जो दलदल जैसा आपको दिखाई देता है, यहाँ पर अंडे भी देते हैं, भोजन की तलाश में भी यहाँ पर आते हैं, प्रजनन भी यहीं पर करते हैं। तो ऐसी स्थिति में ये जो नम भूमियां हैं, आर्द्र भूमियां हैं, ये इन जलीय जीवों का, इन जलचरों का आवास प्रजनन केंद्र है। साथ ही साथ इनके भोजन प्राप्त करने का भी एक बहुत बड़ा ये जगह है। कई सारे प्रवासी पक्षियों के बारे में आपने सुना होगा, जैसे साइबेरियाई पक्षी होते हैं, साइबेरियाई सारस वगैरह। साइबेरिया में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है तो ये उड़कर भारत जैसे गर्म इलाकों की तरफ आते हैं और इन्हीं आर्द्र और नम भूमियों के किनारे पर रुकते हैं।
हमारे लिए आर्द्र और नम भूमियां कुछ काम की नहीं, इसलिए हम क्या करते हैं, इन आर्द्र और नम भूमियों को साफ कर देते हैं, मिट्टी वगैरह डाल के इनको पक्का कर देते हैं। इस वजह से हम इन पक्षियों के जो प्राकृतिक आवास हैं उनका हम नुकसान कर रहे हैं। इस वजह से विश्व के देशों ने यह तय किया कि हमें इन आर्द्र और नम भूमियों को बचाना पड़ेगा। भारत भी जो है उन्नीस सौ बयासी के अंदर इस समझौते पर हस्ताक्षर कर देता है। वर्तमान में भारत में सैंतीस ऐसी जगह हैं जिन्हें रामसर साइट का दर्जा दिया गया है। देखिए, रामसर साइट का दर्जा देने का मतलब है कि ये जो भूमियां हैं अब ये प्रोटेक्टेड है, ये स्थान अब प्रोटेक्टेड है, यहाँ पर किसी भी प्रकार का निर्माण कार्य दखल अंदाजी नहीं किया जाएगा। तो कभी-कभी पूछते हैं वर्तमान में भारत में कितनी रामसर साइट है, तो आप याद रखिएगा वर्तमान में भारत में कितनी, सैंतीस रामसर साइट। ठीक है, तो देखो ये कुछ बिंदु है जो आपको हमेशा याद रखने हैं जैव विविधता के अंदर। ऐसे तो जैव विविधता में बहुत सारे बिंदु, जैव विविधता बहुत लंबा चौड़ा है, बट अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने एकदम आपको पिन पॉइंट बताया कि आपको क्या क्या याद रखना है। ठीक है, तो चलिए थोड़ा सा आगे हम अब देख लेते हैं कि हमें क्या क्या चीज़ें याद रखनी है। तो देखिए, सबसे पहले मैंने आपको जैव विविधता की परिभाषा बताई। विभिन्न स्थानों पर पाई जाने वाली प्रजातियों की विभिन्नता क्या कहलाती है, उस स्थान की जैव विविधता कहलाती है। इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले वैसे तो वाल्टर जी ने किया था, परंतु बड़े पैमाने पर जो नाम हमको मिलता है ना, वो मिलता है विल्सन द्वारा। ठीक है, ज्यादातर एग्जाम्स के अंदर जो ऑप्शन में आएगा ना तो विल्सन आएगा, तो ध्यान रखना। जैव विविधता शब्द का व्यापक रूप से प्रयोग सबसे पहले किसने किया, विल्सन ने किया था उन्नीस सौ छियासी में अमेरिकी जैव विविधता फोरम में। जैव विविधता देखो तीन प्रकार की है, ये शायद मैंने पीछे बताया नहीं था तो ये भी कर लेते हैं। देखो जैव विविधता तीन प्रकार की होती है, आनुवांशिक जैव विविधता, प्रजातीय जैव विविधता और पारिस्थितिक तंत्र की जैव विविधता। प्रजातियों में पाई जाने वाली आनुवांशिक विभिन्नता को आनुवांशिक जैव विविधता के नाम से जाना जाता है। ये विभिन्न आवासों में विभिन्न प्रकार के अनुकूलन का परिणाम होते हैं। देखो क्या है, जैसे बंदर, बंदर आप देखते ही समझ जाओगे कि हाँ यार बंदर का स्ट्रक्चर आपके दिमाग में आ जाता है, परंतु विभिन्न स्थानों पर जैसी जलवायु थी, रहने की परिस्थितियां थी, तो बंदर का इन्वॉल्वमेंट, इवॉल्वमेंट जो होता है, मतलब उसका जो विकास जो हुआ है वो अलग-अलग तरीकों से हुआ है। आप देखोगे तो आपको लाल मुंह वाला बंदर मिलेगा, आपको लंगूर भी मिलेगा, आपको शेर पूंछ बंदर मिलेगा जिसकी पूंछ शेर जैसी होती है, बालों की आयाल होती है, आपको गोल्डन लंगूर मिलेगा, मतलब कई सारे आपको प्रजातियां मिलेंगी। है वो बंदर ही, बट कई सारे आपको अलग-अलग प्रकार मिलेंगे। तो आनुवांशिक विभिन्न, विविधता कहलाती है, मतलब एक ही प्रजाति है परंतु आपको उसकी अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग रूप देखने को मिलेंगे। ऐसे ही आप देखिए प्रजातीय जैव विविधता, ठीक है, जैसे क्या होता है कि ये विभिन्न प्रकार की विशेष समुदाय अथवा परितंत्र में उचित कार्य के लिए प्रजाति विविधता का आवश्यक है। देखो क्या होता है कि जैसे आपने देखा होगा छिपकली।
है ना। अब इनको सरीसर्प की श्रेणी में रखा जाता है, पर छिपकली एक आपने बिल्कुल छोटी देखी है, आपने फिर उसके बाद अपन क्या बोलते हैं चंदन गो देखा है, आपने गिरगिट देखा है। अब ये है सब छिपकली फैमिली की। अभी सबसे बड़ी वो छिपकली जो कोमोडो ड्रैगन आपने देखी होगी, कोमोडो ड्रैगन ये मलेशिया इंडोनेशिया के द्वीपों पर पाई जाती है। तो आप समझिए कि ये इनका इवॉल्वमेंट जो हुआ है, है ना, अलग अलग स्थानों पर अब है पूरी ये छिपकली की प्रजाति है, पर अलग अलग जगहों पर ये अलग अलग प्रकार की प्रजातियां इसकी प्राप्त हो रही है। फिर देखिए पारिस्थितिकी तंत्र या परितंत्र की जैव विविधता, मतलब जिस जगह पर जिस प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्र का होता है विकास, जैसे पारिस्थितिकी तंत्र स्थल पर भी हो सकता है, जल पर भी हो सकता है, वनों में भी हो सकता है। तो अब सब में कॉमन चीज क्या है, उत्पादक, प्राथमिक उपभोक्ता और द्वितीयक उपभोक्ता। पर उत्पादक जल पारिस्थितिकी तंत्र का अलग होगा, है ना, उनका प्राथमिक उपभोक्ता अलग होगा, स्थल के ऊपर प्राथमिक उपभोक्ता अलग होगा। तो इस प्रकार से ये क्या कहलाती है, पारिस्थितिकी तंत्र की जैव विविधता कहलाती है। नेक्स्ट देखिए, जैव विविधता का संरक्षण मैंने आपको बताया था। जैव विविधता का संरक्षण दो प्रकार से कर सकते हैं, या तो कैसे अंतःस्थान संरक्षण, यथास्थान भी कह सकते हैं इसको, अपन ने अंतःस्थान संरक्षण लिखा था। इसका मतलब जिस स्थान पर आपको जैव विविधता मिल रही है वहीं पे आप उसका संरक्षण कर दीजिए। राष्ट्रीय पार्क, अभ्यारण्य, जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र, ये अपन ने कहा था। जैसे ये राष्ट्रीय पार्क है, ठीक है, ऐसे कैसे कोई अभ्यारण्य है, जैवमंडल रिजर्व है, जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र जो है, ये इस प्रकार से होते हैं। भारत में जो पहला जैवमंडल रिजर्व स्थापित किया गया था वो कहाँ किया गया था, नीलगिरी में स्थापित किया गया था, ध्यान रखिएगा। दूसरा मैंने आपको बताया था बहिर्स्थान संरक्षण, है ना, एक्स सी टू, यानी कि आपको पादप जंतुओं की प्रजाति एक स्थान से उठा के दूसरे स्थान पर लेके जानी है, है ना, और वहां पर आपको उनका संरक्षण करना है, इसे अपन ने क्या कहा, बहिर्स्थान संरक्षण, ठीक है। फिर देखिए जैव विविधता का मापन मैंने आपको बताया था तीन प्रकार से, अल्फा, बीटा और गामा। एक समान आवास में पाए जाने वाले समुदाय, एक समान आवास यानी जैसे मरुस्थल का ऊंट हमने बात करी थी। बीटा विविधता, आवासों में परिवर्तन, आर्द्रता अक्षांश में परिवर्तन के कारण बीटा, जैसे मैंने कहा ना एक पूरा देश है, अब उसमें लगातार आप देखिए जलवायु में परिवर्तन आ रहा है, परंतु वो जो जंतु है उसने अपने आप को उस जलवायु के हिसाब से ढाल लिया है, ठीक है। फिर गामा यानी कि ऐसी जैव विविधता जो किसी एक विशेष स्थान पर ही मिलती है और कहीं नहीं मिलती है, जैसे एक सींग वाला गेंडा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, थोड़ा सा मैं अब बात करूंगा आपसे राष्ट्रीय पार्क और अभ्यारण्य की। देखो राष्ट्रीय पार्क और अभ्यारण्य मैंने आपको बता तो दिए। राष्ट्रीय पार्कों की जो स्थापना की जाती है वो केंद्र सरकार द्वारा की जाती है, सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। अभ्यारण्यों की स्थापना राज्य सरकारें करती है। राष्ट्रीय पार्क के अंदर किसी भी प्रकार की कोई भी गतिविधि पूर्णतः प्रतिबंधित होती है, जबकि अभ्यारण्यों के अंदर सीमित प्रतिबंधों के साथ छूट दी जाती है। जैसे पशुओं की चराई कराना, लकड़ी की कटाई करना, वनों के उत्पाद इकट्ठे करना, अभ्यारण्य में इसकी छूट होती है, राष्ट्रीय पार्क में इसकी बिल्कुल छूट नहीं होती। अब देखो भारत के कुछ मैं प्रमुख राष्ट्रीय पार्क और अभ्यारण्यों के नाम लिख रहा हूँ। वैसे पीछे अपन लिस्ट भी की भी बात करेंगे, उसमें भारत के लगभग लगभग मैंने ऑलमोस्ट बहुत सारे राष्ट्रीय पार्क और अभ्यारण्य कवर किए हैं, बट मेरे हिसाब से आपको कौन कौन से याद रखने चाहिए। देखो सबसे पहले आप याद रखोगे Hemis, Hemis national, Hemis national park कहाँ है? हेमिस नेशनल पार्क है लद्दाख। क्यों याद रखोगे? भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से यह सबसे बड़ा है। भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा है? हेमिस नेशनल पार्क है, ध्यान रखना। इसके अलावा देखो अब मैं आपको जम्मू कश्मीर के अंदर कौन कौन से नेशनल पार्क है, एक तो आप याद रखोगे दाचीगाम, एक आप याद रखोगे किश्तवाड़, दोनों नेशनल पार्क है। दाचीगाम किसके लिए प्रसिद्ध है? एक हिरण की प्रजाति मिलती है यहाँ पे, हांगुल हिरण, उसके लिए प्रसिद्ध, ठीक है। फिर देखो याद रखना आप किसको, उत्तराखंड को। उत्तराखंड के अंदर देखो आपको एक तो मिलेगा जिम कॉर्बेट, एक आपको मिलेगा नंदा देवी, एक आपको मिलेगा राजाजी नेशनल। बात समझ रहे? उत्तराखंड के आप ये तीन याद रखोगे। इसमें देखो जिम कॉर्बेट जो है, ये जिम कॉर्बेट भारत का सबसे पहला नेशनल पार्क, भारत का सबसे पहला नेशनल पार्क कौन सा है? Jim Corbett national park. Actually इसे 1935 के अंदर स्थापित किया गया था, तब इसका नाम था हेली नेशनल, का नाम क्या था? Hailey national park. बाद में इसको अब क्या कह दिया, Jim Corbett national park. Jim Corbett जो है ये फेमस है बाघों के लिए। जिम कॉर्बेट किसके लिए फेमस है? बाघों के लिए। इसके अलावा नंदा देवी और राजा जी। नंदा देवी के अंदर आपको एक विशेष जंतु मिलेगा आपको, हिम तेंदुआ, स्नो लेपर्ड। ये हिम तेंदुआ आपको यहाँ भी मिलेगा, कहाँ पे? हेमिस के अंदर। हेमिस के अंदर भी आपको हिम तेंदुआ मिलेगा। बात समझ रहे? उत्तराखंड में आप ये याद रख लेना। उसके बाद देखो आप एक मैं ले रहा हूँ गुजरात। देखो गुजरात के अंदर आप एक तो याद रखोगे सबसे famous Gir national park, Gujarat के जूनागढ़ में है गिर नेशनल पार्क। किसके लिए? एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है ये? एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है। बात समझ रहे? इसके अलावा आप देखोगे यहाँ पर तो है एक पिरोटन नेशनल, कौन सा? पिरोटन। पिरोटन कच्छ की खाड़ी में एक द्वीप है। यहाँ पर आकर्षण का जो केंद्र है वो है ऑक्टोपस और पफर फिश। क्या क्या मिलता है यहाँ पे? ऑक्टोपस और पफर फिश। इसके अलावा यहाँ पे कच्छ की खाड़ी में कच्छ नेशनल पार्क स्थित है, कच्छ, ठीक है। कच्छ नेशनल पार्क जो है ये जंगली गधों के लिए प्रसिद्ध है। इसको मैरीन नेशनल पार्क भी कहा जाता है। जंगली गधे, व्हाइट आस, एकदम सफेद कलर के गधे होते हैं, उनके लिए बड़ा फेमस है। तो ये गुजरात। फिर देखो अपन एक लेते हैं एमपी का, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में से देखो पन्ना, बांधवगढ़, पेंच, कान्हा किसली, ये सभी जो है ये सभी किसके लिए फेमस है? बाघों के लिए, खास करके पन्ना। वर्तमान में देखिए अभी अगस्त 2020 चल रहा है और वर्तमान में सबसे ज़्यादा बाघों की संख्या कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। ध्यान रखना, वर्तमान में सबसे ज़्यादा बाघों की संख्या कहाँ पर है? मध्य प्रदेश। इसलिए मध्य प्रदेश को जो है वो टाइगर स्टेट कहा जाता है। मध्य प्रदेश को क्या कहा जाता है? टाइगर स्टेट कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। फिर देखो महाराष्ट्र ले लेते हैं, एक और है यहाँ पे, वो भी मैं लिख देता हूँ। एक और है यहाँ पर, एक है यहाँ पे संजय राष्ट्रीय पार्क। कौन सा? संजय राष्ट्रीय। तो ये मध्य प्रदेश। अब देखो महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में एक तो है देखो संजय गांधी, कौन सा? संजय गांधी नेशनल पार्क कहाँ पर है? मुंबई शहर के बीचों बीच। इसके अलावा आपको यहाँ पे मिलेगा एक तदोबा। तदोबा के अंदर भी बाघ है, बाघों के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। फिर देखो कर्नाटक, कर्नाटक के अंदर आप याद रखना एक तो बन्नरघट्टा, एक याद रखना बंदीपुर और एक याद रखना नागरहोल। ये तीनों किधर है? कर्नाटक में। नाम याद रखने बस आपको, ठीक है, और कुछ नहीं। बन्नरघट्टा, बंदीपुर और नागरहोल, ये कहाँ पर? कर्नाटक में, ठीक है। इसके अलावा देखो तमिलनाडु में, तमिलनाडु में एक बड़ा फेमस है, उसको याद रखना, गुइंडी नेशनल पार्क। कौन सा? गुइंडी नेशनल पार्क। काहे के लिए प्रसिद्ध है गुइंडी नेशनल पार्क? ये सांपों के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? सांपों के लिए। इसके अलावा मरीन नेशनल पार्क भी है यहाँ पे, एक नीलगिरी नेशनल पार्क है, ठीक है। नीलगिरी जो है ये केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक, ये तीन राज्यों के अंदर फैला हुआ नीलगिरी नेशनल पार्क। तो अब देखो केरल आ ही गया है। केरल के अंदर देखो बड़ा फेमस है एक तो पेरियार नेशनल पार्क, एक है।
इदुकी नेशनल पार्क, पेरियार और इदुकी, ये किधर है? केरल में। बात समझ रहे हैं? इसके अलावा देखो मणिपुर के अंदर आप याद रखना, मणिपुर में, मणिपुर के अंदर एक बड़ा फेमस है केबुल लामजाओ। कौन सा? केबुल लामजाओ। ये केबुल लामजाओ जो है ये विश्व का एकमात्र तैरता हुआ ज्वालामुखी। कैसा ज्वालामुखी? ज्वालामुखी क्या? तैरता हुआ नेशनल पार्क है केबुल लामजाओ। इसके अलावा देखो असम याद करना एक, असम, असम के अंदर एक तो है मानस और एक है काजीरंगा। कौन सा? काजीरंगा। काजीरंगा आप याद रखना, एक सींग वाला गेंडा, एक सींग वाला गेंडा कहाँ मिलता है? काजीरंगा। इसके अलावा देखो भगवान महावीर राष्ट्रीय उद्यान गोवा के अंदर है। पश्चिम बंगाल का आप याद रख लेना एक बुक्सा नेशनल पार्क, ठीक है। उड़ीसा के अंदर आप देखना सिमलीपाल होगा, एक इंद्रावती गौर जंतु जो है, इंद्रावती नेशनल पार्क छत्तीसगढ़ में आपको मिलेगा। तो ये सारे हैं, बट जो मैंने लिखे हैं ना ये ये सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं एग्जामों के अंदर, तो एक बार आप इन पर ज़रूर नजर डालना। अदरवाइज मैं बाकी जितने भी नेशनल पार्क है वो मैं आपको थोड़े बता देता हूँ। जैसे हाँ एक और, अगर आपसे पूछे भारत में सर्वाधिक नेशनल पार्क और अभ्यारण्य कहाँ स्थित है, तो आप बोलोगे अंडमान निकोबार द्वीप। सर्वाधिक नेशनल पार्क और अभ्यारण्य हमारे किधर है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। तो देखो शुरू करें अपन असम। असम के अंदर एक तो याद रखो कि काजीरंगा और एक मानस, एक एक गर्म पानी अभ्यारण्य भी ध्यान रखना, ये भी कहाँ है? असम के अंदर, ये पूछा हुआ है एक बार। अरुणाचल प्रदेश में देखो नामदफा याद रखना। आंध्र प्रदेश के अंदर आप देखो एक तो ये नागार्जुन सागर, नागार्जुन सागर जो है सबसे बड़ी हमारी बाघ परियोजना है, नागार्जुन सागर जो है सबसे बड़ी हमारी बाघ परियोजना, ध्यान रखना। तेलंगाना ठीक है। अंडमान निकोबार में एक बार ये नाम पढ़ लेना, बट पूछे नहीं जाते वैसे। अंडमान निकोबार में जितने द्वीप है ना एक्चुअली वो सारे ही जो है नेशनल पार्क है, द्वीपों के नाम याद है तो ये अपने आप हो जाएगा। बिहार के अंदर एक देखो ये याद रख लेना गौतम बुद्ध अभ्यारण्य। छत्तीसगढ़ का मैंने भी आपसे कहा था इंद्रावती, इंद्रावती बड़ा फेमस है यहाँ का। गुजरात का मैंने आपको बता दिया, एक तो आप गिर याद रखोगे, ठीक है, एक ये मेरीन राष्ट्रीय उद्यान आप याद रखोगे, एक ये जंगली गधा अभ्यारण्य, ठीक है। गोवा भगवान महावीर राष्ट्रीय उद्यान, भगवान महावीर नेशनल हाईवे है। हरियाणा और पंजाब भारत के वो दो राज्य हैं जहाँ पर सबसे कम नेशनल पार्क है, अभी हुए हैं, पहले तो थे ही नहीं, बिल्कुल ही नहीं थे, अब होने लगे हैं। हिमाचल प्रदेश में आप देखो एक तो याद रखोगे ये रहा ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क, ठीक है, बस ये याद रखना आप। जम्मू कश्मीर का मैंने आपको बता दिया डाचीगाम, हेमिस। अब हेमिस वैसे तो किधर चला गया है, हेमिस अब लद्दाख के अंदर है, ठीक है, याद रखना।
झारखंड में ठीक है, खास नहीं। कर्नाटक, कर्नाटक में तो देखो बंदीपुर याद रखोगे आप, ठीक है, एक बन्नरघट्टा याद रखोगे, एक कुद्रेमुख याद रख लेना, एक नागरहोल, ठीक है, बता दिया था मैंने वैसे। केरल, केरल के अंदर देखो एक तो पेरियार याद रखना है आपको, ठीक है, एक साइलेंट वैली, ये रहा, बड़ा फेमस है। साइलेंट वैली राष्ट्रीय पार्क किधर है, कई बार पूछा हुआ है, कहाँ पे याद रखोगे, केरल के अंदर याद रखोगे। नेक्स्ट देखो मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के अंदर तो कई सारे हैं, पंचमढ़ी, बांधवगढ़, कान्हा किसली, ठीक है, पन्ना, पेंच, वन विहार, वन विहार भी याद रखना, ये सब कहाँ है, मध्य प्रदेश में। महाराष्ट्र के अंदर देखो ये तदोबा है, हाँ तदोबा, तदोबा, पेंच, चंदोली, एक ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ये कई बार पूछते हैं। देखो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को बोलते हैं गोडावन, गोडावन राष्ट्रीय पार्क किधर स्थित है, तो ध्यान रखना गोडावन अभ्यारण्य जो है ये महाराष्ट्र में स्थित है। मणिपुर का मैंने आपको बता ही दिया, केबुल लामजाओ। मेघालय के अंदर ये नौकरेक पूछा हुआ है, अलग यूपीएससी में पूछा था। ओडिशा का मैंने आपको बोला ही था, सिमलीपाल, ठीक है। फिर देखिए आप पंजाब कोई खास नहीं। राजस्थान, राजस्थान में देखो आप एक तो ये याद रखोगे सरिस्का, अलवर, ठीक है, एक रणथंभौर, ठीक है, माउंट आबू, नेशनल घड़ियाल अभ्यारण्य, कई सारे हैं राजस्थान के अंदर भी, ठीक है। तमिलनाडु के अंदर मैंने आपको बताया अन्नामलाई, मैरीन नेशनल पार्क, ठीक है, एक मैंने आपको बताया था गुइंडी नेशनल पार्क, जरूर याद रखना, तमिलनाडु के अंदर सांपों के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट देखो आप त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के अंदर दुधवा नेशनल पार्क, ये याद रखने लायक है। उत्तराखंड मैंने आपको बता ही दिया, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क किसी भी हालत में, एक नंदा देवी नेशनल पार्क ये भी पूछा जाता है, राजाजी नेशनल पार्क। पश्चिम बंगाल के अंदर देखिए बुक्सा नेशनल पार्क है, ठीक है। इसके अलावा ये सुंदरवन टाइगर रिजर्व जो है ये भी पश्चिम बंगाल के अंदर है। ओके, तो दोस्तों ये है हमारे राष्ट्रीय पार्क और अभ्यारण्य। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। देखिए मैंने जो सबसे शुरुआत में लिखे थे ना, सबसे पहले तो आप कहीं पर दो तीन पन्नों पे ऊपर जो जितने भी आपके आते हैं उन पे सारे को लिखो, एक बार पहले उन सबको लिखो। बाद में जो मैंने टिक किए ना इनको तो आपको बाद में करना ही है, बट सबसे पहले आपको वो करना है, वो फ्रिक्वेंटली पूछे गए हैं एग्जामों के अंदर, बात समझ रहे हो, तो वो सबसे पहले याद रखना, उसके बाद ही हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा खत्म होता है जैव विविधता, राष्ट्रीय पार्क और अभ्यारण्य, ठीक है। तो ऑलमोस्ट अपने भारत के संबंधित में हमने जो ज़्यादा चीज़ें होती है जैसे कृषि हो गया, ये चीज़ें हो गई, हमने सारी खत्म कर ली है। नेक्स्ट लेक्चर में फिर से आपसे मुलाकात होगी, तब तक इस लेक्चर को आप तैयार करिए, आराम से इसके नोट्स बनाइए, बार बार इसको पढ़ना पड़ेगा तब चीज़ें आपकी स्थायी होंगी, ठीक है। तब तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, धन्यवाद।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.